Welcome to science from ankurvilla. जैसा कि आप लोग मेरे प्रीवियस लेक्चर में देखते आ रहे हैं कि मैं आपको chemistry में फर्स्ट चैप्टर पढ़ा रही हूँ, जो केमिकल रिएक्शन और इक्वेशन है। इसमें मैंने आपको केमिकल रिएक्शन और इक्वेशन के बारे में सब कुछ बता दिया है। और अब लास्ट टॉपिक, दो टॉपिक बचे हैं, एक corrosion बचा है, एक rancidity बचा है। ठीक है, आज हम जानते हैं कि corrosion क्या होता है। ठीक है, वैसे तो सभी लोग इसके बारे में जानते हैं। Corrosion का मतलब होता है संक्षारण, मतलब जैसे कि कोई भी, अभी मैं आपको उसका डेफिनेशन से और क्लियर करूंगी। इसकी डेफिनेशन है, corrosion is a process of slowly eating up metals by gas and water vapours present in the atmosphere due to the formation of a certain compound like oxide, sulphide and carbonate. ठीक, अब इतना भले समझते हैं क्या है corrosion. ठीक है, corrosion is a process of slowly slowly eating up metals, मतलब धीरे धीरे मेटल्स को नष्ट करना या खाना, ऐसे समझिए। तो corrosion का अर्थ हम स्पष्ट रूप में ये बोल सकते हैं कि जब किसी मेटल्स को जब किसी मेटल्स को हम किसी वायुमंडल में खुला छोड़ देते हैं, जब वायुमंडल में उसको खुला छोड़ देंगे, मान लीजिए कोई धातु है, ठीक है, ये धातु है, ठीक है, लोहे की या धातु, अब मान लेते हैं लोहे की है, इस जब ये वायुमंडल में खुली रहेगी, मतलब एटमॉस्फेयर में हम इसे ओपनली छोड़ देंगे, ठीक है, तो जब ओपनली छोड़ देंगे तो हमारे एटमॉस्फेयर में कुछ गैसेस हैं, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन एक्सेट्रा, ठीक है, वाटर वेपर्स, नमी होती है, ठीक है, तो वो क्या होता है, जब वो गैस और नमी आपस में रिएक्शन करेंगी तो ये इसके ऊपर एक धीरे धीरे परत लेयर बना लेंगी, ठीक है, ये लेयर बन गई, ये लेयर बन गई धीरे धीरे। ये लेयर क्या होती है, ये अंदर का जो मेटल है इसको खोखला करती जाएंगी, और जब खोखला कर देंगी तो फिर क्या होगा, धीरे धीरे नष्ट हो जाएगा, बेकार हो जाएगा, खराब हो जाएगा। ठीक है, यही होता है हमारा corrosion. ठीक, अब corrosion of iron is known as rusting. अब जो आयरन में एक लेयर जमा होती है उसको हम जंग बोलते हैं, ठीक है, उसको corrosion बोलते हैं। ठीक है, अभी मैंने आपको बताया ना, जब कोई मेटल्स पे क्या होता है, वायुमंडल या एटमॉस्फेयर में हम ओपनली छोड़ देते हैं, खुला छोड़ देते हैं या खुला रख देते हैं, तो धीरे धीरे उसमें वाटर वेपर्स और गैसेस आकर रिएक्शन करके उसमें एक लेयर बनाने लगती है, लेयर के ऊपर लेयर के ऊपर लेयर, तो जिससे क्या होता है, अंदर का जो भाग होता है मेटल का वो धीरे धीरे खराब होने लगता है, सड़ने लगता है, नष्ट हो जाता है, टूट टूट के जाता है। आप लोग को पता ही होगा कि आप लोग गर्मियों में अपने अपने घरों में, अब तो फिलहाल ए सी हो गया, पहले लोग कूलर वगैरह लगाते थे, तो क्या होता था, कूलर में आयरन यूज किया जाता था थोड़ा बहुत, तो क्या होता है कि अब तो काफी स्टील की बॉडी वगैरह आ गई है, पर पहले तो आयरन का था। तो उसको जब हम बाहर रख के, घर के बाहर के रख के चलाते थे तो उसमें क्या होता था, वो बाहर रखा रहता था तो वो क्या होता था, एटमॉस्फेयर में ओपनली रखा है, गैसेस और नमी ये सब रिएक्शन करती है उससे, तो धीरे धीरे वो कुछ सालों में वो टंकी खराब हो जाती थी। ऐसे ही आप समझिए कि उसे ही हम corrosion कहेंगे, ठीक है। अब हम कुछ जान लेते हैं इसके एग्जाम्पल। इसका एग्जाम्पल क्या है, the black coating of silver. अब हम अगर जैसे आ, आप लोग देखेंगे कि आप लोग की मम्मी वगैरह जो पायल पहनती हैं उसमें एक ब्लैक कलर की कोटिंग आ जाती है। कैसे? क्योंकि जब पायल पहनते हैं वो हम लोग पैरों को ढके तो रहते नहीं है, तो क्या होता है, पैर में जो पायल पहनते हैं वो एटमॉस्फेयर में और वाटर वेपर्स या सब ये सब जो चीजें उसमें आ जाती है, तो उसमें एक ऊपर ब्लैक ब्लैक कलर की पायल हो जाती है, खराब हो जाती है पायल, तो वो क्या होता है, वो भी ब्लैक कोटिंग, ठीक है। तो सिल्वर सिल्वर के ऊपर जो ब्लैक कोटिंग होती है वो corrosion का एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल है। और आ जाते हैं हम कॉपर पे। आपने अपने घर में देखा होगा पूजा वगैरह करते हैं तो एक कॉपर का ग्लास, कॉपर का, तांबे का जिससे जल चढ़ाते हैं वो होता है, उसमें वो भी क्या होता है, वो भी धीरे धीरे अगर बाहर ऐसे ही पड़ा रहता है उसको यूज नहीं करते तो उसमें ग्रीन कलर की एक कोटिंग आ जाती है, ठीक है। ये भी corrosion का एग्जाम्पल है, ठीक। मेरे हिसाब से आपको समझ में आ गया होगा कि corrosion क्या होता है, ठीक। अब आते हैं हम नेक्स्ट, rancidity. Rancidity का क्या मतलब है? Rancidity का मतलब आप ऐसे समझिए स्मेल, स्मेल से, ठीक है। अब देखिए, rancidity is a natural process of decomposition of fat and oil by either hydrolyse and oxidise both, ठीक है। अब आप लोग ये बताइए कि आप लोग जब घर में खाना बहुत देर तक की खुला छोड़ देते हैं तो वो धीरे धीरे खराब होने लगता है। एक मैं आपको एग्जांपल से बताती हूँ, ठीक है। बदबू आने लगती है उसमें, खराब होने लगता है, ठीक। तो मेनली वही मैं बताना चाहती हूँ कि rancidity का एग्जैक्ट मतलब क्या होता है। Rancidity का एग्जैक्ट मतलब होता है एक प्रकार की बदबू, जो मतलब हमको अप्रिय स्मेल, मतलब अप्रिय गंध जो हमको पसंद नहीं है, ठीक है, वो होती है हमारी rancidity, ठीक है, दुर्गंध आना, ठीक है। अब अगर हम ऐसे समझें कि जो हमारे फैट और ऑयल हैं वो डिकम्पोजिशन के द्वारा हाइड्रोलाइज और ऑक्सीडाइज दोनों होते हैं, जिससे उसमें क्या होता है, उसमें एक प्रकार की स्मेल आती है खराब सी, ठीक है।
अगर हम इसको इजी लैंग्वेज में समझें तो अगर हम कोई भी फैट या ऑयल को कुछ समय तक, इसमें लिखा है ना फैट या ऑयल, फैट या ऑयल को कुछ समय तक की खुले में रखते हैं तो वो क्या हो जाता है, वो ऑक्सीडाइज ऑक्सीडाइज हो जाएगा, ठीक है, ऑक्सीकृत हो जाएगा, जिससे क्या होता है उसमें से एक प्रकार की बदबू आने लगेगी, स्मेल आने लगेगी, ठीक है, वो rancidty हुआ। ठीक, अब rancidty के कुछ यहाँ पे पॉइंट्स लिखे हैं मैंने। This gives rise to unpleasant odour and taste. मैंने बताया ना कि अगर हम फूड को काफी देर तक ही खुला छोड़ देते हैं, जैसे मान लीजिए आज बना और आज खुला छोड़ देंगे, कल उसको देखेंगे तो उसमें से खराब सी स्मेल आती, बोलते हैं खाना खराब हो गया, उसको हटा दो। ये सब गर्मियों के मौसम में ज्यादा होता है, ठीक है। और keeping food container help to slow down oxidation. अगर हम किसी भी फूड को या कोई भी खाने का सामान है, अगर हम उसे एयर टाइट कंटेनर में रखेंगे तो उसमें ऑक्सीडेशन काफी स्लो होगा। अगर ऑक्सीडेशन काफी स्लो होगा, एक मिनट ये चला गया है, मैं इसको ऊपर, अगर ऑक्सीडेशन काफी स्लो हो जाएगा तो उससे क्या हो जाएगा, जब ऑक्सीडेशन स्लो हो जाएगा तो खाना देर में खराब होगा होगा पर कुछ समय बाद, ठीक है। और नेक्स्ट नेक्स्ट एग्जाम्पल देखिए, मैंने बहुत एक सिंपल एग्जाम्पल लिया है इसके लिए आपको कि आप लोग चिप्स वगैरह खाते हैं, चिप्स को हम जिस फ्लैश बैग में रखते हैं उस बैग में आप देखते हैं कि चिप्स कम होता है। मान लीजिए ये कोई चिप्स का पैकेट है, ठीक है, इसमें मान लीजिए इतना चिप्स है, ठीक है, अगर हम ये चिप्स भरा हुआ है, ठीक है, और इतना ये एरिया खाली रहता है, अगर हम, और उसमें काफी एयर जैसी लगती है आप लोगों को, उस एयर में क्या होता है, वो नाइट्रोजन उसमें डाल भरी जाती है, जिससे क्या होता है, जिससे अंदर का जो चिप्स है, क्योंकि ऐसा तो है नहीं कि आप चिप्स अभी बने, अभी मैन्युफैक्चरिंग वहां से फैक्ट्री से आए और अभी आप शॉप से लेकर अभी खा लिया, ऐसा नहीं है। जब जहां बनते हैं वहां से आप तक आने में भी कुछ समय लगता है। अगर उसमें हम नाइट्रोजन गैस नहीं भरेंगे, मतलब जब इस यहाँ पे एयर जैसा नहीं होगा, तो ये चिप्स क्या होगा, कुछ ही समय में खराब हो जाएगा, उसमें स्मेल आने लगेगी। क्यों? क्योंकि उसमें जो फैट और ऑयल्स हैं वो ऑक्सीडेशन, मतलब उनमें जो होगा वो ऑक्सीडेशन काफी तेजी से होगा। जब ऑक्सीडेशन काफी तेजी से होगा तो वो जल्दी खराब कर देंगे, उसमें से स्मेल आने लगेगी, बदबू आने लगेगी, ठीक है, और टेस्ट भी खराब हो जाएगा। इसीलिए हम चिप्स जो है इसमें लिखा है chips manufacturers usually flush bag to chips with gas such as nitrogen, इसीलिए नाइट्रोजन को रखते हैं टू प्रिवेंट, देखिए लिखा है to prevent the chips from getting oxidize. ठीक, अब आप लोग को समझ में आया होगा कि मैं आपको rancidty के बारे में और corrosion के बारे में, ठीक है। आ, अगर आपको मेरा सेशन अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करिएगा। Thank you.